नमस्ते मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली। आज हमने बनाई है arbi ki sabji. एकदम सूखी सी, मसालेदार सी, दिखने में चटपटी सी है। हमने इसको कुकर में बना के तैयार किया है। तो देखिए फिर भी हमारी सब्जी अच्छे से मतलब कि खिली खिली सी है। कुकर में बनाया है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये बिल्कुल घुल चुकी होगी। खिली खिली सी है, एकदम चटपटी सी, दिखने में भी और खाने में तो लाजवाब है। ऐसी सब्जी है जो जिसका ना मन करता हो रोटी खाने का, इस सब्जी को देख के वो भी कई कई रोटियां खाई। ऐसी सब्जी हमने बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम मसालों में बना के इस सब्जी को तैयार किया है। हम ऐसे ही बनाते हैं अपने घर में, तो आपके सामने आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो वीडियो अगर पसंद आती है, ये तरीका पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और चैनल को लास्ट में सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो ऐसी चटपटी सी सब्जी बनाने के लिए हम तैयार हैं, तो आप भी आ जाए। देखिए यहाँ पे हमने लिए हैं अरबी। अरबी को पहले छील लिया है, फिर क्या किया, कई बार हमने इसको पानी से धो लिया, मतलब कि साफ कर लिया कई बार, क्योंकि इस पे मिट्टी लगी रहती है ना, तो हाथों से रगड़ के इसको अच्छे से साफ किया, फिर छलनी में रख दिया है। अगर आपके पास टाइम है तो छलनी में डाल के रख दें ताकि इसका जो पानी है वो सूख जाए। अगर नहीं है तो कपड़े से पूछ के भी आप इसको काट सकते हैं। तो हमने, हमारे पास टाइम था तो हमने छलनी में रख दिया था। तो इस तरीके से फिर हम इसके लंबे साइज में पीस काटेंगे। एक ही अरबी से चार पीस बन जाएंगे। अगर आप गोल साइज में काटना चाहते हो तो ये भी गोल साइज में काट सकते हो। ये देखिए ऐसे पसंद आपकी है, जो पसंद हो आप वही काट ले। हमने लंबे साइज में बनाई है आज, तो वैसे ही काट रहे हैं। तो हम इस सब्जी को आपको काट के दिखाते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आपका। तो ये देखिए हमने सब्जी को काट लिया है। अब इसको बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे गैस पे रख दिया है कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे हम सरसों का तेल। इसको अच्छे से पकने देंगे। फिर हम इसमें आधी चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक चुटकी हींग डाल देंगे। दोनों चीज़ों को मिला के, मतलब कि दोनों चीज़ें इस सब्जी में डालते हैं ना, एकदम लाजवाब सब्जी का टेस्ट आता है, पचने में भी आसानी रहती है सब्जी में। तो यहाँ पे देखिए हमने फिर अरबी कटी हुई सारी कढ़ाई के अंदर डाल देनी है। तो पूरी सब्जी इस जो हमने तेल डाला इसमें अच्छे से कम से कम चार से पाँच मिनट के उस पे ये हमने इसको फ्राई करना है। अच्छे से पहले अजवाइन के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। पूरे पे अजवाइन लग जाता है ऐसे।
तो यहाँ पे देखिए, जो मसाले हम पूरी सब्जी में ऐड करने वाले हैं उससे आधे मसाले अब डालने हैं, आधे फिर बाद में डालेंगे। जैसे एक चम्मच अगर नमक डलता है इसमें तो हमने क्या किया है, अब आधी चम्मच नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है, आधी चम्मच एक कलर की मिर्च डाल दी है, आधी चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। इन चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। मैंने कहा कि यहाँ पे हम इसमें चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही इसको मिक्स करते रहेंगे और इसको थोड़ा सा फ्राई करते रहेंगे। ये पूरी सब्जी दस मिनट के अंदर बन जाएगी। तो यहाँ पे देखिए, तो इसको अच्छे से मिक्स किया है हमने, सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, ये देख सकते हो। और इसको चार से पाँच मिनट के लिए हमने इसको फ्राई कर लिया। फिर इसको निकाल लेंगे कढ़ाई से, कुकर रखेंगे, कुकर में तेल डाल देंगे। तेल को गर्म होने देते हैं। जब तक देख सकते हो हमारी जो अरबी है कितने अच्छे से फ्राई हो चुकी है, एकदम खिली खिली सी बन चुकी है। और यहाँ पे टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन भी काट लिया है साथ में, और प्याज भी काट ली है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो तेल है वो गर्म हो चुका है। इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा भूनते ही हम क्या करेंगे, इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को भी अच्छे से भून लेंगे। तो प्याज जल्दी से भून जाएगी। भूनने के बाद हमने जो टमाटर, मिर्च और लहसुन काट रखे थे वो इसके अंदर डाल लेंगे। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है यहाँ पे, और इसको एकदम इतने अच्छे तरीके से पकाना है कि ये जो टमाटर के पीस दिख रहे हैं, हमने पेस्ट नहीं डाला है, काट के डाले इसीलिए कि ये एकदम गिली गिली सी सब्जी ना बने, एकदम सूखी सी बने, इसलिए ये अच्छे से सूख जाएगा। ये जो टमाटर प्याज है ना, ये दिखाती हूँ मैं आपको कितने अच्छे तरीके से बन जाएगा। तो यहाँ पे अब हम डालेंगे मसाले। आधी चम्मच हल्दी की डालनी थी तो आधी से कम जब डाल दी थी, आधी से कम अब डाल दिया। नमक डाल दिया आधी चम्मच, थोड़ी सी मिर्च डाल दी है, वही धनिया। बस यही मसाले डालेंगे हम आज इस सब्जी में, और फिर भी हमारी सब्जी देखना एकदम चटपटी सी बनेगी। तो पूरा जो इस सब्जी से मतलब कि मसाले से तेल निकलना निकल जाएगा जब तक हमने इसको पकाना है। लग जाएंगे दो, दो मिनट।
तो ये देखिए अच्छे से टमाटर कितने बढ़िया एकदम घुल चुके हैं, पक चुके हैं इसमें। ये देख सकते हो तेल भी मसालों से निकल चुका है। इतने अच्छे तरीके से यहाँ पे ये मसाले पकाने हैं, देख सकते हो। अब जो हमारी अरबी है वो डाल लेनी है। सारी अरबी को डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसमें आधा कप पानी भी डालेंगे। पहले इसको मिक्स करते हैं। आधा कप पानी डालेंगे तो ये क्या होगा, जड़ेगी नहीं और अच्छे से सूखी सी भी बनेगी। इसमें थोड़ी सी हमने कसूरी मेथी डाल दी है, मिक्स किया है। तो अगर हम इस सब्जी को कढ़ाई में बनाते तो इतनी जल्दी ये नहीं बनती। तो यहाँ पे हम आधा कप पानी डाल रहे हैं और इसको एक सीटी लगाएंगे बस। एक सीटी लगाने तक हम इसको रखेंगे। और मतलब एक सीटी लगने के बाद हमने तुरंत जो इसके अंदर गैस थी ना वो भी निकाल दी, हवा थी जो इसके अंदर वो निकाल दी। और अब देखिए ये हमारी सब्जी बन के तैयार हो चुकी है। बिल्कुल खिली खिली सी बनी है, बिल्कुल अच्छे से सूखी हुई सी। ये गुड़ी नहीं है, आपके सामने हमने कुकर में तैयार किया, एक सीटी लगाई है। ये देखिए एकदम लाजवाब हमारी सब्जी बन के तैयार हुई है। ये देखिए बहुत ही कम समय में, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है ये तरीका कि झटपट से इतनी अच्छी सब्जी बन जाती है और दिखने में भी लाजवाब है, खाने में भी लाजवाब है। तो ये देखिए हमारी जो बिना मसालों की ऐसी लगे कि एकदम चटपटी सी सब्जी है, ये बन के तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कर देना और ज़रूर एक बार इस तरीके से सब्जी ट्राई करना, आपको पसंद आएगी, आपके परिवार को पसंद आएगी। आप अगर मेहमानों के सामने भी इसको इस तरीके से बना के रखेंगे, वो भी यही सोचेगा कि इसमें पता ना कितने मसाले डाले होंगे जब ये इस तरीके की चटपटी सी सब्जी बन के तैयार हुई है। एक बार आप ट्राई करके तो देखिए।